नमस्कार, आप सभी का स्वागत है YouTube channel Kumar finance पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे IT industry से आने वाले एक बहुत ही छोटे company Firstsource Solutions Limited के बारे में, जो बिजनेस प्रोसेस मैनेजमेंट इंडस्ट्री में लीडिंग प्लेयर है और इसका मैनेजमेंट भी टॉप क्लास का है, क्योंकि इसके promoters RP Sanjeev Goenka group से आते हैं, जिनका मार्केट में एक अच्छा रेपुटेशन है। फर्स्ट सोर्स के बिजनेस के बारे में बात किया जाए तो ये कंपनी बेस स्कोप सर्विसेज और सॉल्यूशंस ऑफर करती है, जिसके customers banking and financial, health care, communications, media and technology sector से आते हैं। करेंट टाइम में इसके पास हंड्रेड से ज़्यादा ग्लोबल क्लाइंट्स है और डिलीवरी सेंटर 36 है जो अक्रॉस द वर्ल्ड फैले हुए हैं, जिसमें US, UK, Philippines and India है। इस कंपनी का मार्केट कैप भले ही बहुत छोटा हो, लेकिन इसके क्लाइंट्स का लिस्ट अक्रॉस द वर्ल्ड से आता है। लेकिन क्या ये शेयर फ्यूचर में अच्छा रिटर्न दे सकता है, इसका क्या टारगेट प्राइस है एनालिस्ट द्वारा जो दिया गया है, प्रेजेंटली फंडामेंटल्स हो या टेक्निकल्स हो, ये कंपनी और स्टॉक कितना अच्छा नजर आ रहा है और क्या इस शेयर को करंट प्राइस लेवल पर बाई किया जा सकता है जो अपने लाइफ टाइम हाई में करीब 50% डिस्काउंटेड प्राइस पर अवेलेबल है। ये पूरा डिटेल हम इस वीडियो में जाने उसके पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आप नए हैं इस चैनल पर या अब तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाले हर क्वालिटी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्रेजेंटली एफएसएल जो मार्केट में काम काज कर रही है उसके अकॉर्डिंग इसका मार्केट कैप 7,406 करोड़ है। स्टॉक भी काफ़ी अट्रैक्टिव 15.2 है। आरओसी इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग थोड़ा सा एवरेज नज़र आ रहा है क्योंकि ये 16.6% है, जबकि इस इंडस्ट्री से आने वाली जो भी क्वालिटी कंपनीज हैं उनका आरओसी आपको 20 के ऊपर देखने को मिलेगा। रिटर्न ऑन इक्विटी इसका ठीक ठाक या एवरेज मान सकते हैं और ये 18.3% है। बुक वैल्यू इसका 43.4 है और इस शेयर का करेंट मार्केट प्राइस देखें तो अपने बुक वैल्यू से ऑलमोस्ट आपको ढाई गुना के आसपास चल रहा है। डिविडेंड देने के मामले में इसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है क्योंकि डिविडेंड यील्ड का परसेंटेज लगातार पिछले कुछ सालों से इसका 3% के ऊपर बना हुआ है। पीएस से कंपैरिजन करके देखा जाए तो इसके लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट काफ़ी पुअर माना जा सकता है क्योंकि इस इंडस्ट्री के जो लीजेंड कंपनी टाटा एलेक्सी है, जिसका मार्केट कैप आपको काफ़ी ज़्यादा करीब चौवन हज़ार नौ सौ बाईस तेईस करोड़ के आसपास देखने को मिलेगा। उसका लास्ट क्वार्टर में सेल्स 30% के रेट से ग्रो करता है, जबकि फर्स्ट सेल जबकि Firstsource Solutions का सेल्स निगेटिव साइड में 1% के आसपास रहता है। बाकी दूसरी कंपनीज को भी अब बाकी दूसरी कंपनीज के परफॉर्मेंस पर भी नज़र डाला जाए, एम्फासिस हो, एल एन टी टेक्नोलॉजी हो, हर तरफ आपको 20% से ज़्यादा का ही सेल्स ग्रोथ नज़र आएगा। प्रॉफिट ग्रोथ के मामले में भी इसका परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब हो जाता है और ये निगेटिव 36.35% रहता है, जबकि दूसरे कंपनी जो इस इंडस्ट्री की मार्केट लीडर है, मिनिमम आपको अठारह साढ़े अठारह परसेंट एम्फासिस का नज़र आएगा। बाकी दो बड़े प्लेयर एल एन टी टेक्नोलॉजी और टाटा एलेक्सी का परफॉर्मेंस आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आएगा क्योंकि इन दोनों ही कंपनीज का प्रॉफिट ग्रोथ 27% या साठ पैंसठ परसेंट रहता है। पिछले 10 सालों का ट्रैक रिकॉर्ड पर नज़र डाला जाए, इस कंपनी ने किस रेट से ग्रो किया है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ सबसे ख़राब इसका पिछले एक साल में रहा है क्योंकि ये मात्र सात परसेंट सिंगल डिजिट में होता है, जबकि तीन साल से लेके दस साल के परफॉर्मेंस को हम ठीक ठाक तो वैसे मान सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भी अगर पीएस से कंपैरिजन करके देखेंगे तो ये भी काफ़ी कमज़ोर नज़र आएगा, क्योंकि टाटा एलेक्सी हो, एम्फासिस हो या परसिस्टेंट सिस्टम हो, उनका सेल्स ग्रोथ आपको पिछले तीन साल से लेके दस साल में पंद्रह परसेंट या ये उसके ऊपर नजर आएगा। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ इसके सेल्स ग्रोथ के कंपैरिजन में थोड़ा सा बेटर करता हुआ नजर आएगा। जरूर पिछले एक साल में यहाँ पर और भी ज़्यादा आपको गिरावट होती हुई नजर आएगी और जैसा कि हमने इसके लास्ट क्वार्टर का रिपोर्ट देखा उसी लाइन में इसका कंपाउंडेड प्रॉफिट भी जाता हुआ दिखेगा पिछले एक साल में भी, क्योंकि ये मात्र तीन परसेंट रहता है, जबकि सेल्स ग्रोथ इस पीरियड में आपको इसका सात परसेंट के आसपास देखने को मिलेगा। बाकी तीन साल से लेके दस साल के बीच में लोअर साइड में तेरह परसेंट रहता है और हायर साइड में पच्चीस परसेंट होता है। स्टॉक प्राइस सी ए जी आर को हम अच्छा मान सकते हैं पिछले तीन साल और ये से लेके दस साल के डेटा पर नज़र डालें तो, क्योंकि इस पीरियड में इसका प्राइस सी ए जी आर बीस परसेंट या इसके ऊपर मिनिमम तरीके से ग्रो कर रहा होता है, लेकिन लास्ट वन ईयर में इसके शेयर प्राइस में भारी गिरावट होने की वजह से आपको ये निगेटिव फोर्टी सिक्स परसेंट नजर आएगा। आईटी सेक्टर से जो भी कंपनी जाती है अमूमन अगर उनके बैलेंस शीट पर नज़र डालें तो काफ़ी स्ट्रांग नज़र आता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है इस इंडस्ट्री से आने वाली मैक्सिमम कंपनीज काफ़ी कैश रिच होती है। लेकिन फर्स्ट सोर्स के बैलेंस शीट पर आप नज़र डालें तो ये थोड़ा सा एवरेज होता हुआ दिखेगा, क्योंकि रिजर्व इसका पिछले बारह सालों में जरूर नौ सौ बानवे करोड़ से बढ़ के तेईस सौ छत्तीस करोड़ तो पहुंचा है, लेकिन कंपनी के ऊपर कर्ज भी लगातार बना हुआ है और ये पंद्रह सौ करोड़ से बढ़ के करीब सत्रह सौ अस्सी पचासी करोड़ तक पहुँच चुका है। शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका मिक्स आपको नजर आने वाला है, क्योंकि प्रोमोटर्स की होल्डिंग लगातार स्ट्रांग वैसे तो बनी हुई है पिछले कुछ क्वार्टर्स में और ये चौवन परसेंट के आसपास है। एफ आई की होल्डिंग आपको थोड़ी सी कम होती हुई दिखेगी और जून दो हज़ार इक्कीस में जो बारह परसेंट के आसपास थी वहाँ पे करीब आपको करीब चार परसेंट के आसपास गिरावट आता हुआ दिखेगा और ये आठ परसेंट के नीचे जा चुका है। जबकि डी आई की होल्डिंग इस पीरियड में आपको ऑलमोस्ट फ्लैट नजर आएगा और ये पंद्रह परसेंट में मामूली गिरावट के साथ पौने पंद्रह परसेंट के आसपास पहुँचता है। पब्लिक की होल्डिंग इस पीरियड में आपको थोड़ा सा बढ़ता हुआ दिखेगा और ये सत्रह परसेंट से बढ़ के इक्कीस परसेंट के आसपास जा चुका है। लेकिन आप इस शेयर को अपने रडार पे रखें या portfolio में ऐड करने के बारे में प्लान करें उसके पहले कुछ टेक्निकल और अदर डिटेल देख लेते हैं, जिसमें चार्ट पैटर्न, मूविंग एवरेज और इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट शामिल है। शॉर्ट एनालिसिस में ये कंपनी बिल्कुल ही खरा नहीं उतर रही है, क्योंकि इसके फेवर में स्ट्रेंथ सात और अपॉर्चुनिटी एक, टोटल आठ स्कोर रहा है, जबकि इसके अगेंस्ट में वीकनेस आठ और थ्रेट तीन, टोटल ग्यारह का स्कोर निकल रहा है। अगर हम ये पिछले एक महीने का डेटा देखें किस तरीके से इसके शेयर में डिलीवरी देखने को मिली है, यहाँ भी Firstsource Solutions का परफॉर्मेंस एवरेज या खराबी नजर आएगा, क्योंकि वॉल्यूम एनालिसिस में आप देख सकते हैं ऑन एवरेज पिछले एक महीना में टोटल शेयर का क्वांटिटी जो ट्रेड होता है करीब तैंतालीस लाख रहता है, जिसमें डिलीवरी का परसेंटेज मात्र बत्तीस परसेंट के आसपास रहता है। One week on average data के अकॉर्डिंग जरूर आपको यहाँ पर इंप्रूवमेंट होता हुआ नजर आएगा और डिलीवरी का परसेंटेज 39 क्रॉस कर जाता है। लेकिन एक बार फिर से एक दिन पहले डेटा के अकॉर्डिंग 21 लाख शेयर ट्रेड होता हुआ तो दिखेगा, डिलीवरी का परसेंटेज गिर के सबसे कम करीब 28 परसेंट के आसपास जा पहुंचता है। यानी इन्वेस्टर हो या पोजिशनल ट्रेडर हो, अभी भी इन लोगों का ट्रस्ट इस कंपनी में नहीं बन रहा है, जिसकी वजह से इस शेयर में डिलीवरी का परसेंटेज लगातार वीक बना हुआ है। एफएसएल को मूविंग एवरेज को समझने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर वन डे अप्लाई किया है और आप देख सकते हैं, चाहे सिंपल मूविंग एवरेज हो या एक्सपोनेंटल मूविंग एवरेज हो, फाइव एम ए से लेकर टू हंड्रेड एम ए तक लगातार आपको सेल का कॉल आता हुआ दिखेगा। यानी वन डे डेटा के अकॉर्डिंग इसका मूविंग एवरेज काफ़ी पुअर नज़र आ रहा है और इसके बेसिस पर इस शेयर को फिलहाल अवॉइड करना चाहिए पॉजिटिव साइड में ट्रेड करने के लिए। वन वीक डेटा पे भी अगर हम नज़र डालें तो मूविंग एवरेज में कोई बहुत ज़्यादा चेंजेज आता हुआ नहीं दिखेगा, क्योंकि लगातार 5 एम ए से लेकर 100 एम ए तक आपको सेल का कॉल आता हुआ दिखेगा, जबकि एकमात्र पैरामीटर 200 एम ए पर कंपनी या इस शेयर का परफॉर्मेंस अच्छा होता हुआ नजर आएगा और सिंपल हो या एक्सपोनेंटल हो, यहाँ पर बाई निकल रहा है। लेकिन ओवरऑल इसके मूविंग एवरेज को समराइज किया जाए, ये आपको निगेटिव साइड में ही देखने को मिलेगा। चार्ट पैटर्न में भी मैंने सबसे पहले वन डे का ही डेटा अप्लाई किया है और रिलेटिव स्ट्रेंथ आपको इसका साइडवेज की तरफ जाता हुआ दिखेगा, क्योंकि लगातार पिछले एक दिन में ये 54.42 रहा है, हायर साइड में 80 तक जाता है। यानी अगर ये शेयर 60 के ऊपर सस्टेन करता तो ज़रूर हम इसको कंसीडर करके चल सकते थे, क्योंकि फिर ऐसा इंडिकेशन आता है इसका रिलेटिव स्ट्रेंथ थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग और सस्टेन कर रहा है। वीकली चार्ट में भी एफएसएल का परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रहता है, क्योंकि आप एक दो बार देख सकते हैं ज़रूर ये 60 को क्रॉस करता है, लेकिन एक बार भी वहां पर सस्टेन नहीं कर पाता है और लगातार ये साइडवेज जोन में बना हुआ है, जो 40 से लेकर 60 तक को माना जाता है। मंथली चार्ट पैटर्न में भी इसका रिलेटिव स्ट्रेंथ आपको वीक ही नजर आएगा, क्योंकि लगातार ये 50 या 50 के रेंज में बना हुआ है। एक दो बार जरूर इसका रिलेटिव स्ट्रेंथ 60 को क्रॉस करता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन एक बार भी आपको ऐसा नहीं देखने को मिलेगा कि इसके ऊपर ये सस्टेन करता है। यानी ओवरऑल technical analysis को समझा जाए, चाहे इसका चार्ट पैटर्न हो, रिलेटिव स्ट्रेंथ हो या इसका मूविंग एवरेज हो, हर तरफ ये शेयर आपको वीक ही नजर आएगा, जिसका रिजल्ट आप पिछले कुछ दिनों का देख सकते हैं। लगातार इसके शेयर प्राइस में गिरावट का दौर जारी है। एफएसएल के इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट में जो पांच पैरामीटर दिया हुआ है, हर तरफ ग्रीन जोन ही बनता हुआ दिख रहा है। यानी ये शेयर न सिर्फ अट्रैक्टिव प्राइस पर अवेलेबल है, बल्कि डिविडेंड देने के मामला हो या एंट्री पॉइंट हो, हर तरफ केवल पॉजिटिव चीज़ें ही निकल कर आ रही है। लेकिन केवल इसके बेसिस पर किसी शेयर को बाई करके लॉन्ग टर्म हो या मिड टर्म हो, किसी को होल्ड करना चाहिए, मुझे लगता है करंट टाइम में ये वो थोड़ा सा ठीक नहीं है, क्योंकि बहुत सारे डेटा हम लोग को अलग अलग सोर्सेज से अवेलेबल है और हम स्टॉक मार्केट में पैसा इसीलिए लगाते हैं ताकि नॉर्मल कंडीशन में भी हमको ठीक ठाक रिटर्न मिल जाए। एफएसएल कंपनी और स्टॉक को लेकर जो फोरकास्ट किया गया है, इसमें 10 एनालिस्ट ने अपना ओपिनियन शेयर किया है, जिसमें 60 परसेंट एनालिस्ट ऐसा मानते हैं आने वाले टाइम में इसका रेवेन्यू ग्रोथ हो, ईपीएस ग्रोथ हो या शेयर प्राइस ग्रोथ हो, अच्छा दिख सकता है। इस शेयर को लेकर जो प्राइस फोरकास्ट किया गया है आने वाले एक साल के लिए, इस पीरियड में आपको लोअर साइड में सात सवा सात परसेंट का और भी गिरावट आता हुआ दिख सकता है। मीडियम साइड में तेरह साढ़े तेरह परसेंट का आपको पॉजिटिव साइड में मूवमेंट बनता हुआ दिख सकता है।
जबकि बेस्ट सिचुएशन में इसके शेयर प्राइस में 46 परसेंट के आसपास ग्रोथ हो सकता है। रेवेन्यू को लेकर जो फोरकास्ट किया गया है आने वाले एक साल के लिए और स्पेशली इस फाइनेंशियल ईयर के लिए है, क्योंकि ये डेटा केवल मार्च 2023 तक के लिए दिया हुआ है और इस पीरियड में इसका रेवेन्यू ग्रोथ मिनिमम साइड में तीन परसेंट जबकि हायर साइड में दस साढ़े दस परसेंट रह सकता है। अर्निंग पर शेयर को लेकर जो फोरकास्ट किया गया है ये सबसे कमज़ोर और पुअर नजर आएगा, क्योंकि लोअर साइड में अभी भी 16 परसेंट गिरावट एक्सपेक्ट किया जा रहा है, मीडियम साइड में करीब साढ़े दस परसेंट और बेस्ट सिनेरियो में करीब डेढ़ परसेंट के आसपास पॉजिटिव ग्रोथ आता हुआ दिख सकता है। दोस्तों फाइनली अगर बात किया जाए क्या Firstsource Solutions Ltd के शेयर को करंट लेवल पर बाई करके फ्यूचर में अच्छा रिटर्न एक्सपेक्ट किया जा सकता है। स्पेशली मैं यहाँ पर शॉर्ट टर्म के लिए बात करूँगा, जिस तरीके से पिछले कुछ महीनों में IT sector की पिटाई होती हुई नजर आ रही है। यूरोपियन मार्केट से लेकर अमेरिकन मार्केट में इन्फ्लेशन का रेट लगातार बढ़ रहा है, जिसकी वजह से इन महादेशों में लगातार पिछले कुछ दिनों से इंटरेस्ट रेट बढ़ता हुआ जा रहा है। और चूंकि इस कंपनी के बिजनेस का एक बहुत बड़ा रेवेन्यू अमेरिका और यूरोप से आता है, इसलिए आने वाले शॉर्ट टर्म में इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ हो, अर्निंग पर शेयर ग्रोथ हो या शेयर प्राइस ग्रोथ हो, कम से कम पर्सनली मुझे ऐसा नहीं लगता है। technical analysis और इंडिकेटर्स में हमने देखा, चाहे इसका मूविंग एवरेज हो या रिलेटिव स्ट्रेंथ हो, लगातार पुअर या वीक बना हुआ है, इसलिए शॉर्ट टर्म में इस शेयर में अच्छा मोमेंटम बनता हुआ दिखेगा ऐसा मुझे बिल्कुल ही नहीं लगता है। वैसे भी IT industry को लेकर जो फोरकास्ट किया जा रहा है अभी भी कमज़ोर रह सकता है, क्योंकि यूरोप हो या अमेरिका हो, जिस तरह से उधर इन्फ्लेशन का रेट बढ़ रहा है, हो सकता है आने वाले शॉर्ट टर्म में वहाँ पर रिसेशन आ जाए। और जो कि IT की जितनी भी मेजर कंपनीज हैं उनके बिजनेस का मैक्सिमम रेवेन्यू अमेरिका वगैरह जैसे देशों से ही आता है, इसलिए उनके जो रेवेन्यू है वहाँ पर आपको एक भारी गिरावट आता हुआ दिख सकता है। वैसे देखा जाए तो F S L I T industry में टेक्नोलॉजी बेस्ड ज़्यादा काम करती है, बावजूद इसके आने वाले शॉर्ट टर्म में इसका सेल्स ग्रोथ हो या प्रॉफिट ग्रोथ हो कमजोरी रहने वाला है। इसलिए पर्सनली अगर इस शेयर को मुझे अपने portfolio में ऐड करना होगा, चाहे शॉर्ट टर्म मेरा ओपिनियन हो या मिड टर्म, मैं इसको अवॉइड करूंगा। हाँ, मेरी नज़र जरूर इस कंपनी और इस शेयर के परफॉर्मेंस पर बना रहेगा, ताकि जब भी कोई अच्छा मोमेंटम बनता हुआ दिखे इस शेयर को मैं अपने portfolio में ऐड करके शॉर्ट टर्म के में एक अच्छा प्रॉफिट बुक कर सकूं। बाकी आप क्या व्यू रखते हैं इस कंपनी और शेयर के बारे में, अपना ओपिनियन कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, इसलिए रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को पसंद करते हुए अपने सर्किल में उनके साथ जरूर शेयर करें जो Firstsource Solutions Ltd के शेयर में इंटरेस्टेड है। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।